उत्यप्रदेश के गाज़पुर में एक बस के हाई टेंशन बिजली के तार के संपर्क में आने से दुकत हाथसा हो गया आपको बता दे के हाई टेंशन बिजली के तार के संपर्क में आने से बस में आग लग गई जिससे पांच लोगों की मौत हो गई वही काई लोग जुलस गए हैं वही इस हाथ से पर नगर विकास एवं उर्जा मंतरी एके शर्मा ने दुख वेक्ट किया है और इस मामले पर संग्यान लेते हुए उन्होंने तीन अधिकारियों को निलंबित कर एक कर्मिक को सेवा समाप्त कर दी है अधिकार एक बस को असपस करने को विज़र से बस के यात्वियों को भुषान हुआ, बस को भुषा से जदी हुई और पांच लोग की बित्किली, यहां पांच लोग ताजी दुख एड्मिट है चार यह पांच लोग की बित्मिट है होजी दुखत रखना है मुझे इस बार कमारा दूखे लोग के लोगों की सतरकता इस तश्वी से पढ़नी चाहिए, इसका में सेम मैं आवास करना हुई और उन्होंने लापरवाही की है, इसके मते नजल, करी दों पर कानवाई भी की लिए तिक लोगों सेस्प्रिट किया इसद्धिया है, एक्सियान यह को अची मते लुगजि नाइड मैंत में इसमा पुसरती गी पर का स्द्धिया पर लिए ऐसी कटना है फिर नजल, कि इसके लिए हमने ज़मैन कोई सुचना दिया है कि इसने इससे क्या लेसल लेसल लेते हुए, और लेसल लेते हुए, ऑ़ झारनी कहता हुट। टेखंगों सारी जामकारी थीस्टी ती तीग है। मैं झारी प्रेकारियो संसा कहता हुट। अचा रखता हुट। इजो झायल है, औल से मोज ठीक करेंगे। जो दिवंगत हो गए हैं, उनकी आत्मा को इस सुसांती देंगे, और उनकी परिजनों को या पाल दुख संद करने की सकते हैं